stock market में इन्वेस्टमेंट्स करके अपनी सेविंग्स पर अच्छे खासे रिटर्न्स कमाने के लिए यहाँ पर हम लोग इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं या ट्रेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पर तीन तरीके की ट्रेडिंग है जिनके बारे में हम सभी को पता है। सबसे पहली है इंट्राडे ट्रेडिंग, उसके बाद आती है पोजीशन ट्रेडिंग और थर्ड नंबर पर है फ्यूचर एंड ऑप्शन की ट्रेडिंग। लेकिन share market में एक ऐसा इन्वेस्टमेंट्स करने का तरीका भी है, एक ऐसी ट्रेडिंग भी है जो साल में सिर्फ एक बार होती है, जिसको हम लोग कहते हैं muhurat trading. नमस्कार, मेरा नाम है विमल और मैं एक फाइनेंस प्रोफेशनल हूँ। आज का वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो में मैं आपको muhurat trading के बारे में सब कुछ बताऊंगा, आखिर muhurat trading है क्या और इसमें आप इन्वेस्टमेंट्स करके कैसे फायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा मैं वीडियो के एंड में टाइमिंग बताऊंगा और साथ में ऐसी स्ट्रेटेजीज बताऊंगा जिनका यूज करके आप इस ट्रेडिंग सेशन का फायदा उठा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर हम लोगों को share market में इन्वेस्टमेंट्स करना है तो हम इंडियन stock market में कभी भी इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं मंडे टू फ्राइडे। इसके अलावा जब कभी भी पब्लिक हॉलीडे होता है तब stock market बंद रहता है, लेकिन diwali के दिन हर साल मार्केट जो है वो एक घंटे के लिए ओपन होता है। यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं, जो करना है आप कर सकते हैं। diwali के दिन इस एक घंटे के सेशन को ही कहते हैं muhurat trading. यहाँ पर एक घंटे के लिए मार्केट खुलता है जिसकी टाइमिंग है सिक्स फिफ्टीन से लेकर सेवन फिफ्टीन तक, मतलब सवा छह से लेकर सवा सात बजे तक ये मार्केट ओपन होता है। और यहाँ पर हर इन्वेस्टर्स के लिए टाइम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर मैं इंडियन कल्चर की बात करूँ तो इंडियन कल्चर का जो नया साल है वो diwali के बाद ही शुरू होता है। इसके साथ साथ इंडिया में काफी सारी नई नई चीजें जो होती हैं वो diwali के दिन ही स्टार्ट होती हैं। यहाँ पर हर कोई भी जो नया नया इन्वेस्टमेंट्स करना चाहता है या अपनी इन्वेस्टमेंट्स की जर्नी को एक नया लुकआउट देना चाहता है तो इसके लिए टाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स ऐसे होते हैं जो अपने पोर्टफोलियो में थोड़े से स्टॉक्स को ऐड करते हैं और अपने नए साल की नए इन्वेस्टमेंट की जर्नी को स्टार्ट करते हैं। इसके अलावा जो कोई भी नया नया stock market में इन्वेस्टमेंट्स करना चाहता है उसके लिए ये टाइम काफी ज्यादा अच्छा होता है, because diwali है और नए काम की शुरुआत हम लोग diwali से ही करते हैं ज्यादातर। इसके लिए ये muhurat trading का टाइम सबके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। होप करता हूँ कि अभी तक की वीडियो में आपको muhurat trading के बारे में पता चला होगा और इसके साथ साथ muhurat trading की इंपॉर्टेंस क्या है इसके बारे में भी आपको पता चला होगा। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजीज के बारे में बताता हूँ जिनका इस्तेमाल करके आप इस ट्रेडिंग सेशन का फायदा उठा सकते हैं और इसके साथ साथ अपनी इन्वेस्टमेंट्स की नई नई जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप लोगों ने अभी तक इन्वेस्टमेंट्स करना स्टार्ट नहीं किया है stock market में तो आप लोगों को इन्वेस्टमेंट्स करना स्टार्ट करना चाहिए इस सेशन के दौरान। इसके लिए आपके पास demat account होना बहुत जरूरी है। अगर आपके पास demat account नहीं है तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप demat account ओपन कर सकते हैं। अगर आप हमारे रेफरेंस से demat account ओपन करते हैं तो यहाँ पर मेरी टीम जो है वो आपको हेल्प करेगी कि इन्वेस्टमेंट्स करते कैसे हैं और इसके साथ साथ आपको किस तरीके से इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए, कौन सी टेक्निक्स का यूज करना है। अगर आप लोग डिस्क्रिप्शन की लिंक से demat account ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको एक रेफरेंस भी मिल जाएगा कि इन्वेस्टमेंट्स करते कैसे हैं और साथ में आपकी इन्वेस्टमेंट्स की इन्वेस्टमेंट्स भी हो जाती हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आप लोगों ने अभी तक इन्वेस्टमेंट्स नहीं किया है तो ये इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए सही टाइम हो सकता है। यहाँ पर सेकंड इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब कभी भी इस ट्रेडिंग सेशन में लोग इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, बड़े बड़े इन्वेस्टर्स जो भी करते हैं ये फ्यूचर के लिए करते हैं। यहाँ पर ट्रेडिंग करके पैसे कमाना इनका पर्पस बिल्कुल भी नहीं होता है। जो कोई भी इन्वेस्टमेंट्स करता है लॉन्ग टर्म के लिए करता है। अगर आप लोग इस सेशन में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो आप लोगों को सिर्फ ये देखना है कि फ्यूचर के लिए कौन सा सेक्टर बेटर होगा। यहाँ पर तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं इस सेशन में muhurat trading में इन्वेस्टमेंट्स करने की जगह आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर मार्केट जो है वो 6:15 को ओपन होगा और अगर आप लोग यहाँ पर इंट्राडे करते हैं तो मार्केट जो है अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करेगा सेवन ओ क्लॉक। मतलब यहाँ पर आपको 45 मिनट के अंदर अंदर आपको अपनी स्क्वायर ऑफ करनी होगी पोजीशन, नहीं तो यहाँ पर काफी ज्यादा आपको लॉस हो सकता है। तो लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स करने आते हैं सिर्फ फ्यूचर के लिए, तो आपको इस मार्केट में इन्वेस्टमेंट्स की जगह इंट्राडे बिल्कुल भी नहीं करना है। इसके अलावा अगर आप इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं या अपनी इन्वेस्टमेंट्स की जर्नी को स्टार्ट करना चाहते हैं तो ओवरऑल ये एक घंटे का टाइम पीरियड जो आपके लिए है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास demat account नहीं है तो मैं अभी भी कहता हूँ कि आप free of cost demat account open कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ साथ मेरे रेफरेंस से demat account ओपन करने का क्या फायदा होने वाला है वो तो मैंने आपको बता ही दिया है। तो आज की वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off and happy investing.